Hello guys my name is Harshit और इस वीडियो में हम अपना इंट्रोडक्शन टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। सो, इस वीडियो में हम देखेंगे कुछ अलग अलग टाइप्स के हैकर ठीक है? मैं इसमें white hat hacker या black hat या grey hat की बात नहीं करने वाला हूँ ये मैं पहले कर चुका हूँ। अगर आपको नहीं पता ये टर्म्स क्या है तो ऊपर आई बटन पे आपको वीडियो मिल जाएगी आप वो जाके देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा जो हैकर होता है उसे हम बोलते हैं स्क्रिप्ट किडीज ये आपने बहुत बार सुना होगा। तो स्क्रिप्ट किडीज होते कौन है आखिर? तो स्क्रिप्ट किडीज जो होते हैं वो नूब्स हैकर मतलब जिन्होंने स्टार्ट करा है, जिनको कोई ऐसी कोडिंग की नॉलेज नहीं है टेक्निकल नॉलेज नहीं है, बस वो शो ऑफ़ करने के लिए आ गए हैं कि हाँ बस मेरे को हैक करना आता है, दो तीन टूल्स यूज़ कर रहे, ठीक है, उसकी मदद से उन्होंने कुछ हैक कर दिया, कोई अकाउंट नेटफ्लिक्स का हैक कर दिया या फेसबुक का, बस हम हैकर बन गए। तो उस टाइम बेसिक वाले नूब जिनको कोई करियर पॉइंट ऑफ़ व्यू से कोई इच्छा नहीं होती, बस शो ऑफ़ करने के लिए आ जाते तो उन्हें हम स्क्रिप्ट किडीज कहते हैं, जिनको कोडिंग की कोई नॉलेज नहीं, बस टूल्स एंड टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इन्हें टेक्निकल टर्म में हम नियोफाइट बोलते हैं। सो, उसके बाद अगर देखें तो ग्रीन हैट हैकर्स क्या होते हैं? ग्रीन हैट हैकर्स होते हैं जो हम कह सकते हैं जिनके अंदर क्यूरियोसिटी होती है ना स्क्रिप्ट किडीज के अंदर, यानी कि जानने की इच्छा है, हम जो भी टूल्स यूज़ कर रहे हैं उसे हमें जानना है वो काम कैसे कर रहा है, ठीक है। क्यूरियस होते हैं बहुत चीज़ों को लेके। उसके बाद ये फॉरम्स ज्वाइन कर लेते हैं, जहाँ पे प्रोफेशनल्स होते हैं, उनकी बातें सुनते हैं, अटेंशन देते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, चाहे बाद में भूल जाएँ लेकिन ये कोशिश करते हैं, ठीक है। सो बेसिकली ये क्यूरियस होते हैं और अगर ये अच्छे से परफॉर्म करे तो ये अपने करियर पॉइंट ऑफ व्यू से जाते हैं बहुत लोग, ठीक है। तो स्टार्टिंग में अगर आप करियर पॉइंट ऑफ व्यू से आते हो इस फील्ड में तो आप ग्रीन हैट हैकर्स हम आपको बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको प्रायर नॉलेज नहीं है कोडिंग वगैरह की तो आपको हम ग्रीन हैट हैकर्स बोल सकते हैं। उसके बाद blue hat hackers, ठीक है। Blue hat hackers होते हैं जिन जो इस फील्ड में बस बदला लेने के लिए आए हैं कि मुझे धोखा दे दिया या बस ये अच्छे के लिए भी हो सकता है, किसी ने मेरे साथ फ्रॉड किया है, ठीक है, तो मेरे को उससे अपना बदला लेके बस अपना पैसा वापस चाहिए, इसलिए मैं उसको हैक करना चाहता हूँ। सो बेसिकली ये होते हैं blue hat hackers. तो इनके बारे में ज़्यादा क्या बोलूँ, बस ये वही होते हैं, इनको भी कोई खास नॉलेज नहीं होती है, करियर पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं आते, बस आ, कोई ने हैकिंग के टूल्स चाहिए होते हैं, एग्रेसिवली बस हैक करना है हमें, सो वो होते हैं। उसके बाद हम बात करें अगर Red Hat hackers की, तो बेसिकली Red Hat hackers ये आपको बहुत मिलेंगे और ये white hat hackers ही होते हैं, लेकिन इनमें अंतर क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं। अगर इन्हें कोई black hat hacker मिल जाता है ना, सो white hat hacker क्या करते हैं, सिर्फ हैक होने से रोकते हैं, ठीक है, उनका काम होता है सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। Red Hat hackers जो होते हैं ये क्या करते हैं, सिक्योरिटी तो प्रोवाइड करते हैं, अगर इन्हें black hat hacker कोई मिल जाता है ना, ये सामने से उन्हें ही हैक करते हैं, ठीक है। इनका काम क्या होता है, हमें बस black hat hacker को किसी तरह तबाह कर देना, मतलब पूरा खत्म करना है black hat hacker को। तो आ, इसका एग्जांपल बोलूँ, अगर एफबीआई पे कोई black hat hacker ट्राई करेगा तो को अगर पता चल जाता है तो एफबीआई उसे पूरा ट्रेस बैक करके उसे जेल में डालने की कोशिश करेगी, उसका कंप्यूटर पूरा करप्ट करने की कोशिश करेगी, तो उस टाइप से आप समझ सकते हो, ठीक है। सो होते ये white hat hacker हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अग्रेसिव और ये बहुत ज़्यादा क्रूअल होते हैं black hat hacker को लेके।
उसके बाद अगर मैं बात करूँ Hacktivist, ये टर्म आपने बहुत बार सुनी होगी। सो, इसको अगर मैं ब्रेक करूँ तो बेसिकली ये बनी किससे है? Hack plus activist. So hack आपको पता है, तो एक्टिविस्ट क्या होते हैं? जो कोई सोशल या पॉलिटिकल कॉज के लिए काम करते हैं, ठीक है, तो अच्छे काम के लिए ही करते हैं ये, लेकिन गवर्नमेंट के लिए वो अच्छे नहीं होते, इनके तरीके थोड़े से आड़े टेढ़े या बुरे कह सकते हैं हम, वो होते हैं। सो बेसिकली कैसे Hacktivist का काम क्या होता है, जैसे कि अगर इन्हें कोई सोशल या पॉलिटिकल कॉज उठाना है तो ये क्या करेंगे, जैसे कोई बड़ी गवर्नमेंट की वेबसाइट है तो ये उसे हैक करके उस पर अपने इनिशियल्स छोड़ देंगे ताकि गवर्नमेंट को इनकी तरफ ध्यान देना पड़े, इनके जो ये कॉज उठा रहे हैं उसकी तरफ ध्यान देना पड़े। या ये थोड़े टाइम के लिए पूरा सर्वर डाउन कर देंगे, नेटवर्क हैक कर लेंगे, कोई भी ऐसी हरकत करते हैं जिनकी तरफ, जिनकी वजह से इनकी तरफ अटेंशन आए और इनकी कॉज पे ध्यान दिया जाए। तो बेसिकली इसका एग्जाम्पल मैं बोलूँ तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल होगा एनोनिमस ग्रुप, आपने नाम सुना होगा। तो एनोनिमस ग्रुप ने ऐसे बहुत सारे काम करे हैं, सोशल कॉज या पॉलिटिकल कॉज करे हैं। सो, उसके बाद हम देखते हैं विसल ब्लोअर्स। तो विसल ब्लोअर्स क्या होते हैं? बेसिकली विसल ब्लोअर जो है ये ethical hacker हो भी सकते हैं, नहीं भी, ठीक है। तो विसल ब्लोअर्स एक कॉमन टर्म है, हम यूज करते हैं कि अगर आपकी इंस्टीट्यूशन में कोई काम कर रहा है, कोई आपके लिए काम कर रहा है, लेकिन वो जो आपकी इंफॉर्मेशन है वो दूसरों को भी लीक कर रहा है एनोनिमसली, ठीक है, ऐसा नहीं बता के, एनोनिमसली बस आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो लीक कर रहा है दूसरों को भी। सो, वो होते हैं विसल ब्लोअर। तो विसल ब्लोअर्स ethical hackers में भी हो सकते हैं, मतलब जो साइबर सिक्योरिटी ग्रुप में गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे हो और उनकी इंफॉर्मेशन लीक कर रहे हो जो पब्लिक तक पहुंचनी चाहिए, गवर्नमेंट उनका छुप के डाटा देख रही हो। सो, इसका एग्जाम्पल मैं अगर बहुत अच्छा बोलूँ तो एडवर्ड स्नोडेन एक ethical hacker तो हम उन्हें टिपिकली नहीं कर सकते विसल ब्लोअर से, तो वो उन्होंने एक बहुत बड़ा गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट जो है प्रिज्म वो रिवील कर दिया था लोगों के सामने। जो अमेरिकन गवर्नमेंट थी वो अमेरिकन लोगों की सारी इन्फॉर्मेशन के ऊपर नज़र रखे हुए थी, तो वो उन्होंने लीक करा था। सो आई होप आपको काफ़ी कुछ इस वीडियो से क्लियर हुआ होगा। Please like the video, subscribe the channel. Thank you and good bye.